तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ऋतिक कार वाला, में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज का वीडियो है पंच ईवी के बारे में। तो जैसा कि मैंने बताया, मेरे सामने खड़ी है टाटा का एक और महारथी। मैं हर गाड़ी को इनके महारथी इसलिए बोलता हूँ कि टाटा ने जो कमबैक किया है मार्केट में वो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड है। कुछ इस तरीके की गाड़ियाँ आ रही है जो किसी को कॉम्पीट ही नहीं कर पा रही है। जैसे एक ये नमूना मेरे सामने खड़ा है जिसको बोलते हैं पंच की ईवी। ये गाड़ियाँ आप लोगों ने बहुत देख ली होगी, बहुत सारे वीडियोस देख लिए होंगे, लेकिन ये वीडियो स्पेशल इसके लिए कि आज मैं इसमें बताने वाला हूँ कि कितने सारे फंक्शंस जो लोग इसकी बुराई कुछ चीज़ों में कर रहे हैं, कुछ तारीफ़ें कर रहे हैं, तो वो सही है या गलत है। मैं पर्सनली इस गाड़ी को चलाऊंगा, अभी से इसका ड्राइविंग टेस्ट एक और मैं डालने वाला हूँ, लेकिन अभी मैं सिर्फ ये बताने वाला हूँ एक वॉक अराउंड में कि गाड़ी में क्या क्या शानदार से फीचर दिए हैं जो आपको सोचने पर मजबूर कर देंगे कि क्यों नहीं लूँ मैं इस गाड़ी को। तो बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि मेरे को लेना नेक्सॉन जैसी गाड़ी, और नेक्सॉन के सेगमेंट में कोई भी आप जैसे कोई गाड़ी प्लान कर रहे हैं, क्रेटा वगैरह, बहुत सारी इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ और भी मार्केट में आई है। लेकिन लेकिन मेरा ये आपको बोलना है कि एक बार आप लोग शोरूम विजिट करें और इस गाड़ी को ज़रूर देखें। यार आप इस गाड़ी को बाहर से पहली बात देखो, सबसे पहली बात ये गाड़ी एक अलग ही प्लेटफॉर्म पे बनी है, क्योंकि पुरानी पंच जो थी उसका प्लेटफॉर्म नहीं रखा, क्योंकि अब आने वाली जो चार गाड़ियां जो टाटा ने वादे करे हैं अपनी चार नई इलेक्ट्रिक गाड़ी लाने के, वो सब एक ही प्लेटफॉर्म पे बनेगी। और ये मेरे सामने खड़ी है शानदार सी दिखने वाली पंच। इसका वाइट कलर आप देख लो, धूप में चमकते में आपको इसका जो ओरिजिनलिटी दिखेगी वो ये दिखेगी कि कलर में हल्का सा एक डलने से एकदम चटकीला वाइट जिसको बोलते हैं वो नहीं है ये, तो एक बिल्कुल एक प्रीमियम सा लुक जिसको बोलते हैं, प्रीमियम लुक दे रहा है। कुछ लोग बोल रहे हैं कि नेक्सॉन जैसी लग रही, तो हाँ ये सामने से थोड़ी सी नेक्सॉन जैसी दिख रही है, लेकिन ये गाड़ी छोटी है। और हाँ नेक्सॉन के सारे फंक्शन इस गाड़ी में दे दिए अंदर से। अभी इसके इंटीरियर में मैं आपको चीज़ बताऊंगा। और ये हो गया इसका कुछ फ्रंट का चीज़ें। यहाँ से आपका चार्जिंग हो जाता है, चार्जिंग शटर जो है एक बटन प्रेस करने से यहाँ से हिलता है। वीडियो में साथ साथ मैं आपको दिखाता जा रहा हूँ। चार्जिंग शटर यहाँ से हटेगा, आप आपका चार्जिंग कर लो। पीछे आपको गन वगैरह और किट जो है चार्जिंग किट पूरी पीछे दी है। यहाँ गाड़ी का ड्यूल टोन कलर आपको दिखने को मिल जाता है, ड्यूल टोन लुक आपको देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत एक प्रॉपर शेड में है। तो जैसा कि मैंने बोला कि बजट गाड़ी में आपको सारी चीज़ें मिल रही है, तो बजट गाड़ी है यार दस से पंद्रह लाख में दो उसके मॉडल जो है टॉप वेरिएंट दस लाख चालीस हज़ार से इसका जो है एक शोरूम प्राइस चालू होता है और सारी चीज़ें आपको उसके अंदर मिल जाती है। लेकिन कुछ चीज़ें जो है, कुछ फंक्शंस जो है नहीं मिल पाते हैं, तो वो आपको मिल जाते हैं टॉप वेरिएंट में। अगर आप प्लान कर रहे हो कोई नेक्सॉन, तो नेक्सॉन के पहले आप इस गाड़ी को अगर देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपका दिल इस पाएगा, क्योंकि नेक्सॉन का जो स्टार्टिंग वेरिएंट है वहाँ पर खत्म हो जाता है इसका टॉप वेरिएंट, और टॉप वेरिएंट में आपको सारे ही फंक्शन मिल जाते हैं, हल्की सी साइज़ में छोटापन मिलता है। तो बात करते हैं इसके अंदर की, मैं सीधा आपको अंदर लेके चलता हूँ। तो अंदर की ये देखो आप 90 डिग्री ओपन होते हैं इसके गेट। यहाँ पर इंग्रेस एग्रेस में आपको दिक्कत नहीं आएगी, जिसको बोलते हैं अगर आपके फैमिली में भगवान नहीं करे अगर कोई आपके फैमिली कोई डिसेबल पर्सन है या बैठने में किसी को दिक्कत आती है, कोई हैंडीकैप हो गया है, तो आपको यहाँ पर बैठने उठने में चारों ही गेट जो है नाइन्टी डिग्री पर खुलते हैं, तो आपको वो दिक्कत नहीं आने वाली है। अब यहाँ पर आपको मिल जाता है सारा बेसिक जो आपको हर पंच में, पुरानी पंच में भी मिलती थी, वो चीज़ आपको यहाँ पर मिल जाती है। एक चीज़ की कमी, पहले मैं अंदर बैठ जाता हूँ, एक चीज़ की कमी जो लोगों को लगी पर मुझे ऐसी कोई खास वो चीज़ कमी नहीं लगी, वो क्या लगी कि यहाँ पर बहुत लोगों का बोलना है कि सॉफ्ट टच नहीं दिया। तो यार हर टाइम हर चीज़ आपको जो है सारे ही फ़ंक्शन नेक्सॉन के देने के बाद में आप ये सोचोगे कि आपको यहाँ पर सॉफ्ट टच दे देंगे तो कुछ कॉस्ट कटिंग कंपनी को भी करनी पड़ती है। तो मेरे हिसाब से ये बहुत बड़ा मुद्दा नहीं है, यहाँ पर कोई सॉफ्ट टच की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि पुरानी पंच से लाख गुना जो है इस गाड़ी को अच्छी बना दी, क्योंकि एक इलेक्ट्रिक वेरियंट में आई है। इलेक्ट्रिक वेरिएंट में ऐसा नहीं कि सिर्फ बैटरी लगाई और आपको गाड़ी दे दी कि जाओ भैया हो गया आपका काम, ऐसा नहीं है। यहाँ पर आपको फंक्शंस भी दिए हैं। अब आप इंटीरियर देख लो, अनबिलीवेबल इंटीरियर है इसका, अनएक्सपेक्टेड इंटीरियर था। लोगों ने ये तो सोचा था कि पंच ईवी आएगी, लेकिन इतना प्यारे इंटीरियर के साथ आएगी ये किसी ने नहीं सोचा होगा। यहाँ पर देखो आप इसको अंदर आपको डिजाइन दिख रही होगी पोर्ट्स के साथ में। 10.25 इंच की डिस्प्ले यहाँ पर दी है, सेम यहाँ पर दी है। हर जगह आपको इतना प्यारा जो है इंटीरियर इंटरफेस दिया है। टू स्पोक का स्टीयरिंग व्हील दिया है, जो कि बटन प्रेस करते से आपको टाटा का एक वेलकम लोगो यहाँ पर मिल जाता है। और सारे जो इंडिकेशंस जो आपको सुनाई दे रहे हैं, इंडिकेशंस जो आपको हेरियर में, सफारी में जो साउंड सुनाई देता है वही आपको यहाँ पर है। तो आपको कोई छोटा बड़ा का भेदभाव यहाँ पर जो है नहीं करा गया है। इंटीरियर लगभग सेम रखा है कि टाटा ये भी नहीं बताना चाहता है कि नहीं भैया आप हमारी कोई छोटी गाड़ी में बैठे हो या कम पैसे वाली गाड़ी में बैठे हो, फंक्शन सारे छोटी गाड़ी में भी देख सकते हो। बात करते हैं इसकी इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर की, जो कि फुल्ली डिजिटल है। यहाँ पर आपको दिखा रहा है इसकी रेंज आप देख ही रहोगे। और एक जूम करके दिखाता हूँ, ये फंक्शन मैंने आपको मेरे पुराने वीडियो नेक्सॉन में भी दिखाया था कि यहाँ पे जितने लोग यहाँ पर जो है बैठे हैं वो आपको यहाँ पर दिखाएगा कि हाँ ये सीट जो है एक्वायर्ड है, यहाँ पर कोई बैठा है जिसने सीट बेल्ट नहीं लगाया है और ऐसे लोग यहाँ पर बैठे हैं। तो ये चीज़ आपको एक यहाँ पर मिल जाती है। दूसरा, आपको यहाँ पर जो थोड़ी थोड़ी चीज़ें ना छोटी कर दी है, जैसे नेक्सॉन में ये चीज़ थोड़ी सी वाइड एंगल आती है, यहाँ पर थोड़ा सा कॉम्पैक्ट कर दिया हर चीज़ को। ये आर्मरेस्ट देख लो आप, आर्मरेस्ट को थोड़ा सा एक छोटा कर दिया है। तो काफ़ी सारी चीज़ें छोटी छोटी जो है, ग्लास होल्डर, अब कप होल्डर इतना बड़ा कप आते भी है या नहीं, छोटे छोटे डिस्पोजल आते हैं उस टाइप से दस दस रुपये की पानी की बॉटल आप यहाँ पर रख सकते हो। इस टाइप की चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाती है। और हाँ, एक और चीज़ जो सबको कमी लगी, थोड़ी सी मुझे भी ये चीज़ की कमी लगी, वो क्या कि ये जो इसका मोड जो आप चेंज करते हैं ड्राइविंग मोड से, जो ये रेगुलेटर हो जाता है आपका, ये थोड़ा सा लैग करता है। आप देखो यहाँ पर आपको इसका पार्किंग मोड हटाना पड़ेगा। यहाँ से जैसे ही मैं इसको प्रेस करूँगा तो पार्किंग मोड हट गया। अब आप लगा सकते हैं आपका जो भी आप चाहें, जो मोड पर आप डाल के चलाना चाहें। तो ये हो जाता है आपका पार्किंग। जैसे पार्किंग में एकदम से आपको क्लच में एक चीज़ महसूस होगी कि हाँ गाड़ी पार्किंग में आ चुकी है। रिवर्स जाएंगे तो रिवर्स हो गया। तो ये जो हल्का सा आपको देख रहे हैं, ये जो चीज़ें थोड़ा सा लैग जो है वो मुझको थोड़ा सा लगा कि हाँ लैग है, लेकिन स्टिल ठीक है। अब सब चीज़ आपको नहीं मिलेगी यार, गाड़ी मुझे तो मतलब बहुत परफेक्ट लगी है। अब अगर आपको इसको एकदम से किसी मोड पर ले जाना पार्किंग, तो आप यूँ करेंगे और ये चल जाएगा पार्किंग पे, यहाँ करेंगे तो चले जाएगा डी पे। कुछ इस तरीके के फंक्शन है यहाँ पर। दूसरी चीज़, अब जैसे कि गाड़ी डी मोड पे, पहले मैं इसको पार्किंग डाल देता हूँ। तो ये पार्किंग डाल दिया, मैं सेफ हूँ फिलहाल, एसी चल रहा है गाड़ी में। तो एक ग्लॉसी का आप यहाँ पर एक ये देख लो, ये चीज़ आपको नेक्सॉन में देखने के लिए मिलती है। तो एक छोटी सी गाड़ी में हर फंक्शन देके उन्होंने इतना प्रीमियम बना दिया है कि ये गाड़ी ने दी है एमजी कॉमेट को टक्कर। एमजी कॉमेट एक साढ़े सात से आठ लाख की गाड़ी है जो पहुँचते पहुँचते साढ़े नौ दस लाख की हो जाती है। लेकिन मेरे हिसाब से एक बड़े सेगमेंट की गाड़ी अगर आप थोड़ा पैसा और लगाते तो आपको एक बेस्ट सेगमेंट में एक बेस्ट गाड़ी मिल जाती है, वो है tata punch ev.
मेरे हिसाब से इसका कोई कॉम्पिटिटर ईवी में अभी तक मार्केट में नहीं है, इसलिए मैंने बोला कि टाटा महारथी गाड़ियां निकाल रहा है आजकल। तो ये इसका कुछ इस तरीके का इंटीरियर हो जाता है। अब एक और एडिशनल चीज़ आपको क्या मिलती है, यहाँ पर आपको मिलता है यहाँ पर सनरूफ। अब सनरूफ भी मिल गई आपको, ये देख लो, सब चीज़ें जो है गाड़ी में सारी चीज़ें आपको एक भरपूर मिल गई है। आपको क्या जरूरत है आप बताइए। अब पैसेंजर एयरबैग ऑन है कि ऑफ है, यहाँ पे आपको इंडिकेशन दिख जाता है, यहाँ पर आपका एसओएस का बटन हो जाता है, हर चीज़ें सनरूफ का बटन ये हो जाता है, लाइट ऑन ऑफ का बटन ये हो जाता है। यहाँ पर भी एलईडी लाइट दी है, ऐसा कोई ऑरेंज वाली आपको लाइट बल्ब नहीं दे दिया है, यहाँ आपको एलईडी लाइट दी है। यहाँ आपके हो जाता है सन के शेड्स वगैरह हो जाते हैं। सिक्स एयर बैग भर भर के सिक्स एयर बैग आपको यहाँ पर दिए हैं, आप देख लो। ये एक एयर बैग यहाँ पर हो गया, ये एक एयर बैग यहाँ पर हो गया, पूरे जगह आपको जो है एयर बैग दिखेंगे। तो टाटा ने सेफ्टी का ध्यान भी भरपूर रखा है। तो जैसे कि गाड़ी अभी स्टार्ट मोड पे खड़ी है, गाड़ी अभी स्टार्ट है तो मुझे पता लग नहीं रहा है कि गाड़ी स्टार्ट है। और हाँ, इसमें जो मैं बता रहा था आपको सारे फंक्शंस, तो यहाँ पर आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है, साथ ही में वायरलेस चार्जिंग का यहाँ पर ट्रे मिल जाती है आपको, 5 वोल्ट का टाइप सी मिल जाता है, और यहाँ पर कनेक्टिविटी के लिए यूएसबी चार्जिंग का एक सॉकेट यहाँ पर आपको मिल जाता है, यूएसबी कनेक्टिविटी के लिए आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो ये कुछ इस तरीके की चीज़ें हो जाती है। छोटा सा आर्मरेस्ट है, लेकिन इसके अंदर आपको, इस आर्मरेस्ट के अंदर आपको स्पेस भी दी है छोटी सी, हर चीज़ छोटी दी है लेकिन दी है। ले, आप ऐसा नहीं है कि आपको कोई चीज़ नहीं दी है। यहाँ पर अगर टाटा चाहती तो यहाँ पर आपको एक उस टाइप का जो एक हैंडल बार में आता है, हैंडल का जो आर्मरेस्ट आता है वो आपको दे सकती थी, लेकिन यहाँ पर प्रीमियमनेस को बरकरार रखने के लिए गाड़ी के लिए यहाँ पर आपको दिया है ये वाला आर्मरेस्ट। थोड़ा सा इसकी जो है अंदर हार्डनेस जल्दी आ जाती है, जैसे आप यहाँ पर हाथ रखेंगे तो आपको कंफर्ट, इतना कंफर्ट फील नहीं होगा। कुशन की जो है छोटी लेयर है इसके अंदर, बट सिर्फ इसको थोड़ा सॉफ्ट टच दे दिया है उन लोगों ने। तो यहाँ पर आपको सीट्स जो देखने को मिलती है, इतनी प्यारी सी सीट्स आपको देखने को मिल जाती है। इस सीट्स में भी कोई कॉस्ट कटिंग नहीं हुई है। यहाँ पर एक प्यारी सी डिजाइन, ये आपको चुभती भी नहीं है, ये आपको डिजाइन यहाँ पर मिल जाती है। ये पोर्ट जो दिख रहा है इसमें से हवा आती है, इनको बोलते हैं वेंटिलेटेड सीट्स। तो ड्राइवर और को ड्राइवर दोनों तरफ आपको वेंटिलेटेड सीट्स मिल जाती है। ये देखो यहाँ पर मैं आपको ऑप्शन दिखाता हूँ, ये हो गया एक ड्राइवर, ये एक ऑप्शन ये हो गया, ये हो गई है वेंटिलेटेड सीट्स, हवा आना चालू हो गई और मुझे काफ़ी आनंद की अनुभूति हो रही है। तो ये यार देखो इंडिया वालों, कुछ चीज़ें एडजस्ट करा करो, हर चीज़ आपको नहीं मिलेगी। पंद्रह लाख की गाड़ी में सब दे दिया टाटा ने सब। अब जाओ सीधे शोरूम जाओ, गाड़ी चेक करो, आप खुद गाड़ी चला के देखो, आप खुद बोलोगे नहीं यार ऋतिक भाई आपने बात तो सही बोली थी, गाड़ी एक नंबर है। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाती है। अब बात आती है इसके बैक साइड की स्पेस की, वो मैं आपको बताता हूँ। पीछे वाली सीट पर मैं बैठ गया हूँ। यहाँ पर आप ये समझ लीजिए 5.8 इंच मेरी हाइट है और मैंने वहाँ पर अपने हिसाब से, अपने लेग के हिसाब से वहाँ पर जो है एडजस्टमेंट करके आया हूँ। और यहाँ पर आप मेरे लेग्स देख लो, यहाँ पर इतनी स्पेस मुझे अभी भी मिली है। ये मैगजीन होल्डर है आपको यहाँ पर मिल जाता है जो आपको नेक्सॉन में नहीं मिलता। और ये भी इसी पे इसी जगह पर दिया हुआ है, ऐसा नहीं कि आपको निकालने में कोई हर्डल या कोई दिक्कत हो, आप यहाँ पर नॉर्मली आपकी चीज़ें रख सकते हो और निकाल सकते हैं। ये एक चीज़ हो जाती है। तो मुझे ऐसा कोई फील नहीं हो रहा है कि यार गाड़ी छोटी है या मैं पीछे बैठने में अनकम्फर्ट फील कर रहा हूँ। लेकिन हाँ, दो लोगों के हिसाब से, दो लोगों का इंडिकेशन आपको इनडायरेक्ट टाटा ने आपकी बेइज्जती भी करी है कि आपको ये दो जो है हेडरेस्ट यहाँ पर दिए, तीसरा नहीं दिया, तो तीसरे को बिठाने के पहले सोचे। लेकिन हाँ, तीसरे की सेफ्टी का ध्यान रखते हुए, क्योंकि इंडिया हम लोग मानते तो है नहीं, तीसरे की सेफ्टी को देखते हुए यहाँ पे आपको 3.0 का एक और सीट बेल्ट यहाँ पर दे दिया है ताकि आप लोग सेफ रहें। तो ये एक और चीज़ यहाँ पर बहुत बढ़िया लगी।
सीट की क्वालिटी आगे से लेकर पीछे तक काफ़ी बढ़िया। आप देखो यहाँ पर जो इसका फैब्रिक है काफ़ी प्रीमियम लेदर, काफ़ी प्रीमियम चीज़ यूज़ करी है यहाँ पर। फिर से एक और चीज़ मैं आपको बोलना चाहूँगा, यहाँ पर मेरे को सॉफ्ट टच नहीं दिया है, बट स्टिल मेरे को इससे कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि गाड़ी अंदर से इतनी लग्जरी बना दी उन लोगों ने कि अगर आपको आंख बंद करके बिठाते हैं तो एक मिनट के लिए तो आप ये कंपेयर ही नहीं कर पाएंगे कि मैं नेक्सॉन में बैठा हूँ या मैं पंच ईवी में बैठा हूँ। ये मेरी गारंटी है आपको। तो एक बार आप जाके गाड़ी जरूर देखें। तो ये हो जाता भैया इसका पीछे का पार्ट। एयरबैग्स की बेजिंग आपको यहाँ पर दिख रही है। यहाँ पर मेरा कुछ जुड़ा हुआ सामान है। एक चीज़ और कॉस्ट कटिंग करी है जो मैं टाटा को बोलूँगा कि ये कॉस्ट कटिंग नहीं करनी चाहिए थी। यहाँ पर आपको चार्जिंग का सॉकेट देना चाहिए था, पीछे वालों को दिक्कत होती है। लेकिन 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 गाड़ी थोड़ी सी छोटी है, नेक्सॉन के छोटे सेगमेंट में आती है, तो हो सकता है कि गाड़ी का ये चीज़ें उन्होंने कॉस्ट कटिंग में ले ली हो। तो ये यहाँ पर आपको एक बेसिक सी स्पेस यहाँ पर मिल जाती है। बीच का एक हम्प उन्होंने खत्म कर दिया है, वो इसलिए करा है कि तीसरा पर्सन अगर आप चाहें, आप इंडिया में हैं, उनको मालूम है कि आप नहीं मानोगे, तो तीसरा पर्सन अगर आप बिठाना चाहें तो यहाँ पर आप बिठा सकते हो। दूसरा एक सबसे बड़ी चीज़ कि अगर आप छः फीट की हाइट के हैं और आपके काफ़ी सारे सवाल है कि यार मैं पीछे वैसे बैठूंगा, मुझे तो मतलब ये सनरूफ के कारण, आप देखो सनरूफ के बाद इन्होंने यहाँ पर एक लेयर दे दी है जो ये पूरी डाउन हो जाती है यहाँ पर, ताकि आपको बैठने में, ये देखो अब आपको दिख रही होगी क्लियरली, आपको बैठने में कोई इशू नहीं आएगा कि मेरी हाइट फंस रही है या ऐसा। मैं तो जैसा कि मैं बैठा हूँ उसके पीछे की साइड पे आप मेरी देख सकते हैं, यहाँ पर मुझे हेडरूम में इतनी स्पेस जो है मिल रही है, आप देखो, क्योंकि बिकॉज ऑफ दिस हम्प, ये हम्प यहाँ पर खत्म हो गया है, क्योंकि यहाँ पर जो है सनरूफ वाला पार्ट आ जाता है, उसके बाद आपको यहाँ पर कंफर्टेबल एक सिटिंग मिल जाती है। तो ये हो गया पंच ईवी का पीछे का पार्ट, ये मैंने आपको बता दिया इसका पूरा इंटीरियर का एक वॉक अराउंड। छोटी डिजाइन एरो एरो एरोडायनेमिक डिजाइन इसको जो है इंप्रेसिव बनाया है वो कैसी, आप देखो यहाँ पर ये एक हो गया ओपन स्पेस जहाँ से आपको टायर विजिबल हो रहा है। तो ये छोटी छोटी डिज़ाइन आप देखो, ये काफ़ी प्यारी लग रही है। यहाँ पे आप जो है एक स्टॉप लैम्प यहाँ पर लगा सकते हो, ये आपको आफ्टर मार्केट लगाना पड़ेगा क्योंकि इस मॉडल में नहीं है। सेंसर्स आपको यहाँ पर दो दिख रहे हैं। और ये कुछ छोटी छोटी चीज़ें आपको, ये पुराना जो ये, ये वाली जो आपको बैक साइड इसकी ब्रेक प्रोफाइल जो है वो आपको पुरानी पंच की ही मिलेगी, लेकिन आगे से उन्होंने पूरी ही चेंज कर दी है। तो काफ़ी इंप्रेसिव चीज़ें हैं, छोटी छोटी हैं लेकिन काफ़ी इंप्रेसिव चीज़ें हैं। यहाँ पर आपको एलईडी वेलकम फीचर मिल जाता है, वेलकम गुड बाय फीचर मिल जाता है। अभी हमेशा की तरह जो टाटा की बेसिक सी की आपको यहाँ पर मिल जाती है, इन्होंने पंच ईवी का लगा रखा है, यहाँ पर टाटा का लोगो आएगा। तो ये जो की है, अब यहाँ पर वेलकम और गुड बाय फीचर बताता हूँ, क्योंकि गाड़ी अभी अनलॉक है, इसको मैं लॉक करता हूँ तो आपको देखो गुड बाय फीचर मिलेगा। और ये, ये हो गया। अब आपको अगर इसको मैं अनलॉक करता हूँ सेम चीज़ को, ये मैंने लॉक करा गाड़ी को और ये मैंने अनलॉक करा। अनलॉक में आपको जो I R V Ms automatic open दिख जाएंगे और यहाँ पर आपको दिन में नहीं दिख रहा, लेकिन यहाँ पर आपको एक वेलकम फीचर दिख जाता है। अब पंच का जो एक फेसलिफ्ट आएगा वो मैं आपको एक भविष्यवाणी करता हूँ कि यहाँ पर आपको बैक साइड पे कनेक्टिंग टेललाइट दी जाएगी जिसके अंदर सेम फंक्शन आएंगे और थोड़ा सा चीज़ें चेंज कर देंगे। कुछ चीज़ें कंपनी दिमाग भी लगाती है, तो ये चीज़ मैं आगे आगे से पहले ही आपको बता रहा हूँ कि हाँ ये चीज़ें हो सकती है। व्हील आपको जो मिल जाते हैं वो मिल जाते हैं सोलह इंचेस के, आर सोलह के आपको व्हील बेस यहाँ पर मिलता है। लेकिन आर सोलह के व्हील बेस के साथ में ऐसा नहीं कि आपको जो ग्राउंड क्लियरेंस में कुछ कमी है, वन नाइन्टी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस है, नीचे बैटरी पैक है, लेकिन उसके बावजूद भी गाड़ी का ऑफ रोडिंग काफ़ी अच्छा है। जहाँ तक मैंने अभी इस गाड़ी को ऑफ रोडिंग करी नहीं, लेकिन मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ। तो काफ़ी सारी चीज़ें इसकी जो ऑफ रोडिंग में भी है वो कमाल की है। ग्राउंड क्लियरेंस है वो उतना का उतना ही है, उससे कोई डिस्टर्बेंस नहीं हो रहा है, सारी चीज़ें वैसी की वैसी है। Do like share subscribe my channel. Thank you so much for watching this video.